इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं ओविसली आपने टाइटल और थमनेल से समझ लिया होगा दा एट शो वेब सीरीज के बारे में नेट्फिलिक्स पर इसको रिलीज किया गया है और ये एक कॉरियन वेब सीरीज है प्यार मुपत वाली तो बिल्कुल भी नहीं है बाई साब जो मुझे काफी अच्छी चीज लगी क्योंकि मुझे नहीं देखनी थी यह प्यार मुपत वाली मुझे कुछ हट के स्टोरी देखनी थी कॉरियन वेब सीरीज के बारे में अब सबसे पहले बात करते हैं देखो यार इस सीरीज को लेकर कंपेरिजन चल रहा है स्कुट गेम से अब यह स्कुट गेम और एड्शो अलग अलग चीजें हैं बिल्कुल भी एक जैसी नहीं है अब यह नहीं है कि स्कुट गेम में जो हैं वो कुछ खेल होते हैं पैसे कमाने के लिए और इसमें भी कुछ खेल हैं पैसे कमाने के लिए तो यह कॉंसर्ट हो गया तो दोनों चीजें एक हो गई कमाल है यह बहुत सारी चीजें अलग हैं इसके अंदर First of all तो देखा स्क्विट गेम के एक स्टोरी है वो बहुत अलग चीज़ें हमें रिप्रेजन करती है लेकिन दा एड़ शो के अंदर एक तरीके से सोसाइटी की रियल पिचर हमारे सामने आती है एक जो एच्वल में जो वर्ल्ड है वो काम कैसे करता है अमीर गरीब के बीच का जो भेदबाव है वो कैसा है क्या अमीर जो लोग है वो गरीबों को दबाते हैं उनका शोशन करते हैं उनके उपर अत्याचार करते हैं उनका यूज करके और जो गरीब हैं उनको कम मिलता है वो कितनी भी महनत कर लें उनके पास थोड़ा बहुत ही आता है अपनी सारी उमर गिसा देते हैं लेकिन वो क्या पचा पाते हैं कुछ भी नहीं और एक ऐसा टाइम आता है कि उनके मन में उनके दिल में घरिना हो जाती है अमीरों को लेकर और फिर वो क्या वो बगावत करते हैं लेकिन अमीर कहीं न कहीं इस चीज़ को भी समझते हैं कि भाई साब गरीबों को इतना भी मत सताओ कि वो अमीरों के प्रती घरिना कर लें उनके प्रती बगावत कर दें तो वो उसको इतना ही देते हैं ताकि वो जिंदा रह सकें और कभी करांती की बात आए तो भाई साब उसको वो कैसे हैंडल करते हैं ये अमीरों को बहुत अच्छे से पता है ये वही चीज है capitalist versus communism की जो लड़ाई हैं ये real world को जोड करिनों ने जो चीजी इसके अंदर दिखा ये वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है अब देखो ये वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कुछ चीजे मैं आपको यहां पर बता देता हूं कुछ चीजे मुझे बात करनी हैं कुछ topic हैं जिसके ओपर मैं discuss करूँगा obviously उससे आपको इस series के बारे में the eight show web series के ब पहाने के बारे में इसकी जरी में आपको eight episode देखने को मिलने वाले हैं और eight episode के अंदर eight लोगों को लिया गया है मतलब कि eight लोगों को शुरुआत में choose किया जाता है उन्हें इस अधार पर select किया जाता है कि आठों जो लोग हैं वो कंगाल हैं एक तरीके से बिलकुल starting से होता है अब यहां पर इन्होंने क्या किया है हर minute के उपर हर एक कमरे में रहने वाले आदमी को या लड़की को औरत को जो भी है यानि इनसान को हर minute के उपर रुपे दिये जाते हैं मतलब मैं अपनी currency में बोल रहा हूं रुपे दिये जाते हैं obviously रुपया जो है वो south korean की व और कम दिया जा रहा है ऐसे चलते चलते first floor को सबसे कम दिया जाता है as compared to 8th floor पे रह रहा हो यह जो money का distribution जो इन्होंने किया है floor wise वो आपको real world से जोड़ने के लिए एक तरीके से इन्होंने एक कदम आगे बढ़ा है कि इससे देखे क्या क्या चीजे difference होने वाली है कैसे एक work generate होगा कैसे एक society generate होगी अमीरों की society और गरीबों की society जो आपके ऊपर हैने वाला है वो कैसे शोशन करता है कैसे शाशन करता है और नीचे वाला जो लोग है वो कैसे दया का पातर बनके रह जाता है कि यार इसको दैसे दैसे दबा के रखो इसका use करके रखो यहां पर वो जो चीज इन्होंने concept डाला है, मुझे बहुत अच्छी चीज लगी, क्योंकि उसको आप relate कर पाऊगे अपने real world से, जो होती है, actual में वो हमारे सामने, या हम world में जैसे देखते हैं, obviously आपने अगर news पढ़ते हैं, international news पढ़ते हैं, देश में भी चीज़ों को जानने की कोशिश करते हैं, तो आपको पाता चलेगा कि कैसे चीज़ें work कर रही हैं, अब इन आठ लोगों को जहां पर रखा जाता है, यहां पर इनके लिए शुरुआत में 24 गंटे ही होते हैं, अब हर मिनिट के ओपर ओविसली इनको रुपया मिल रहा है, लेकिन यह 24 गंटे धीर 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 कम भी हो रहे हैं, 24 गंटों बें खतम हो जाएंगे, तो यहां पर रहने के लिए भाई साब यह रुपय कम यह टाइम कमाने हैं, तो टाइम कमाना है, तो भाई साब इनको कुछ न कुछ ऐसी चीज़ें करनी होगी, क्योंकि हर जगए कैमरे लगे हैं, इनको देखने वाले लोग हैं, अमीर ही लोग हैं, जो इनको अपने इशारों पर सारे रुपयों के लिए, और साथ इसाथ यहां पर एक और भी चीज़ इन्होंने डाली है, कि यह जो आठों जो लोग हैं, यहां पर रहने वाले जो लोग हैं, इनको एक ही टाइम का पानी और खाना मिल रहा है, मतलब इनको कमरे में कुछ भी ऐसी चीज सुवीधा इन्होंने नहीं दिया, यहीं हगना मूतना है, तो भाई साथ उसके लिए भी पैसे कर्च करने पड़ रहे हैं, और सोना है, तक्या लेना है, बिश्तर लेना है, इनको कुछ नहीं दिया गया, एक जोड़ी कपड़ा दिया गया और एक टाइम का खाना पानी दिया गया बस, अब सोचो यार, बाकी चीजे इनको कैसे लानी है, ओविसली जो इनको हर मिनिट के उपर रुपे मिल रहा है, तो इनको कुछ भी खरीदना है, तो हजार घुना जี่ना दाम देना पड़ेगा बहार की चीजे, बाहर की कोई चीज, अगर एक रुपे की मिल रही है, इतना ज़्यादा रुपे इनको मिल रहा है, तो ये थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत करने की कोशिश करते हैं जितना होसो के बाहर लेके जाएंगे ये थोड़ा कम कर्च करते हैं अब इसको लेके जो लडाईयां होती है जो दिमाग यहां पर लगाया गया है ट्विस्ट जो यहाँ पर लाए गए है यार ये इस सीरीज को चुमेशवर लेवल की बना देती है मुझे वाकई में ये सब चीज़ें बहुत पसंद आए जब यहाँ पर राजनीती स्टार्ट हो जाती है जो एक वर्क डिस्टिब्यूट हो जाता है अपर क्लास लोवर क्लास ये चीज़ें मुझे काफी ज़्यादा इसलिए भी पसंद आए क्योंकि कुछ जो चीज़ होते हैं अपर क्लास से थोड़े कम होते हैं वो कैसे चापलसी करना स्टार्ट करते हैं कैसे अपने आपको बचा के रखने के लिए उपर वाले की दया का पातर बनने की कोशिश करते हैं वावाई करते हैं जूटी वावाई करते हैं वो बहुत अच्छी चीज़ मुझे लगी अब उसके बार ये जो लोग हैं कुछ फ्लॉर वाले मिलकर अपने से नीचे वाले फ्लॉर का कैसे शोशन करना स्टार्ट करते हैं अब आब उविसलिई उनको जादा रोपिया मिल रहा है तो बाई सवो इतना काम क्यों करें उनको इतनी मेहनत क्यों करें मेहनत तो नीचे वालों को करनी चाहिए क्योंकि उनके पास कम रुपया आ रहा है और उनकी वज़े से हमारा जो टाइम है बरबाद जा रहा है दोखो बहुत सारी चीजें हैं इसके बारे में डिस्कस करने को अब मैं इतना खुलके भी अगर मैं के सामने आती है वो काम कैसे कर रही है यह सब चीजें होती है एक्ष्वल में होती है और इन्हों ने एक गो और जो चीज इसके अंदर डाली है कि जो एट फ्लोर पर या फिर जो उपर वाले फ्लोर हैं उसमें रहने वाले जो लोग है वो बहुत जादा निर्दई हैं इतन यही इनका सबसे बड़ा weak point दिखाया गया है अब क्या जो makers हैं वो ये बताना चाहते हैं कि अगर आप नरम दिल हैं, इंसानियत आपके अंदर हैं आप किसी की परवा करते हैं तो आपका कुछ नहीं हो सकता आपको दबा के रखा जाएगा आपको गुलाम बना के रखा जाएगा आपके उपर अध्याचार किया जाएगे आपका शोशन किया जाएगा आपका यूज किया जाएगा इतना अच्छा होना आपके लिए हानी कारफ होगा ये सब चीज़ें ये सीरीज बताती है तो क्या actual में ऐसा होता है कैर इसका सवाल तो आप खुद मतलब इसका सवाल क्या इसका जवाब तो आप खुद ही डूंडोगे जब आप इस सीरीज को देखोगे ये हो गई इसकी कहानी कुछ चीज़ों के बारे में जो मैंने डिसकस करना था मैंने उसी बीच में कर भी लिया अब बात करते हैं कि क्या ये अच्छी है ये बुरी है देखनी चाहिए नहीं देखनी चाहिए क्योंकि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला कि ये जरूर आप देखो मैं рекommunit आपको दो ऑने आप जरूर करूँगा कि आप ये जाकर जरूर ये से जीरीज देखें, आठी एपिसोड है, कोई ज़्यादा एपिसोड नहीं है, और नाटों को एपिसोड के अंदर, जो मैं इसके देखना शुरू के अंदर इसके मेरा इतना ज़्यादा इंटरस्ट बन गया था, लास्ट तक वो इंटरस्ट बना रहा, कहीं पर भी वो कम नहीं हुआ, एंडिंग भी मुझे इस सीरीज की बहुत ज़्यादा पसंद आए, परफॉर्मन जो है, इस सीरीज में बहुत ज़्यादा अच्छी है, और इवन जिस तरीके की चीज़ें हो रही हैं, जो रियल वर्ल्ड से जोड़कर इन्होंने कहानी को दिखाया गया है, और भी कुछ चीज़ें इन्होंने ट्विस्ट हैं, टर्न ट्विस्ट जो इसमें डाले गए हैं, वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, क्लास को डिवाइड कर देना, अपर क्लास, लोवर क्लास के अंदर, फिर राजनीती, दोखा, ये सब चीज़ें दिखाना जो इस सीरीज को बहुत अच्छा बनाता है, और पैसा कमाने के लिए जिस हद तक लोग चले जाते हैं, जो क्रुयलिटी हमें दिखाई जाई ती, मतलब यार, वो भी बहुत अच्छी चीज़ लगी, मतलब मैं यह नहीं कहीं पर भी ऐसा नरम कोर्नर नहीं लिखा, एक सोफ्ट कोर्नर नहीं रखा कि हाँ यह चीज ना दिखाएं, उन्होंने वो कोशिश किये हैं, आप लोग को सामने वो पिच्चर, वो रिप्रेसेंट करने के सुसाइटी की हाँ, ऐसा भी हो सकता है, भाई साथ देखो, अकर इंसान को रुपया दिया जाए तो वो किस हद तक जा सकता है, सारे इंसान अ बात करूँगा, तो फिर यार, वही आजाती है, कि यार, मैंने हर चीज आपको बता दी, स्पोईलर हर दे दिया, तो मुझे थोड़ा सा ना बचारा, मुझे अच्छा नहीं लग रहा वो चीज मुझे बताना, तो मेरी तरफ से तो देखो, इस सीरीज को मैं देना जो चीजों को समझती है, जो सोसाइटी को समझती है, जो देखती है कि भेदबाव होता है अमीरों का गरीबों के साथ, जिस तरीके का उनके बीच में एक डिफरेंस बनाके रखा गया है, अमीरों के पास बहुत ज़ादा पैसा जाता जा रहा है, एवन हमारे देश के इवन ये रिसर्च हमारे सामने आई थी अगर आप ये देखेंगे सर्च करेंगे तो डंग रह जाएंगे इतना ज़्यादा डिफरेंस क्रेट किया हूँ है भारत के अंदर भी वो सरकार का काम है वो सरकार देखेगी उस चीज को कैसे कम करना है कैसे जो जो लोवर कलास है उसको उपर लेके आना है पढ़ाई वाली बाते हैं हम यहां नहीं करने वाले हैं सीरीज पर फोकस करते हैं तो एक बार फिर से मैं कहूँगा कि आप जाकर ये सीरीज जरूर देखें अब बच्चों के लिए तो देखो बिलकुल भी नहीं है सीरीज हिंदी डबिंग की बात करूँ तो हां हिंदी डबिंग मुझे काफी जादा पसंद आई अगर आप लोगों ने सीरीज देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि कैसी लगी अगर नहीं देखी है तो कितनी बार कहूं यार देखो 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 बस पसंद आ भी सकती है देखो यार मैंने क्यारा कि डेफिनेटली आपको पसंद आएगी मुझे बहुत पसंद आई है इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ नहीं भी आ सकती वो आपकी इच्छा है तो बस आज के लिए इतना है था इस वीडियो में थैंक्स और वोचिंग इस वीडियो में नेक्स वीडियो में जैहीं